जब KBS और NBS मतलब केंद्रिविध्ध्यल और नवोद्य विध्ध्यल नम जब TGT-PGT त्रेंट ग्रेजुट टीचर और पोस्ट ग्रेजुट टीचर की जब डेकंसी निकलती है न तो उसमें एक क्राइडियर रहता है कि इसके अंदर मतलब 50% मार्स में बहुत जरूरी रहत हैं अगर आप जो हैं TGT में जरूरी है और फिर डालते हैं तो इसके अंदर आपको 50% मार्स बहुत होना जरूरी हो अब जरूरी है और CT के लिए है और मतलब PGT के लिए CT नहीं मांगते तो आज हम इसी की बात करेंगे तो हैलो गाईस मैं आपको स्वगत करता हूँ अपने तो आज में हम बात करेंगे कि क्या UP, TGT, PGT में भी जो है क्या ये चीज रूर्स लागू होंगे या नहीं होंगे इसी की बात कर लेते हैं और जो अभी आठ तरिक के दिन पीछा ही मीटिंग होई थी ठीक है तो मीटिंग में क्या क्या सर्थ है थी अब आपको इसका जो नोटिफिकेसन है वह आएगा उक्टूबर के लाश्ट में इस महिने के लाश्ट मन्थ में आपको देखने को मिल जाएगा गार्णवर स्था सबसे पहली बात इसके अंदर कि का अंदर कियं होगा इसुए कि तरह नहीं होगा इसमें मि आपको क्लियर कर दूँँ इसके अंदर जो है 50 फिप्टी पर्सेंट जरूरी है पर हुआ मैं आपको बताता हूं केंद्री विद्ध हलें और नंवयद्ध हलें यह एक सहर में एक होते हैं एक होता हैं तो अभी आपने देखांगा कि कॉंट्रक्त बेस्ट पर निगली दी साड़े 27,000 बतला कि एक साल पर निगली दी तो पर प्वालों को दिन गे और तीजटी वालों 26,000 बतला जरूरी यह के वल वैप मतला आप मार्स वे जुने जरूरी होते हैं जिस सब्जेट आपने बहरा है माना आप इंगलिस के टीचर बनना चाते तो आपके पास PZ मतला MMA में जो है 50% मार्स होने बहुत जरूरी है इस तरह आपने physics chemistry ने भरा घोसके अगोर्डिंग जो है 50% मार्स वोने जरूरी है इसमें सबसे पहले बता दूँ है पहली बात इसमें इसके अंदर इसमें इस तरह के बाणुशन नहीं होती है अगर किसी के 33% मार्स हैं वह भी इसमें फारम एपलाई कर सकते हैं अगर 70% मार्स प्रेंगा जिसके 48 ऑइफ, 47 वह वह भी चाहिए हैं इसमें इसमयेंगा क्रैटरिय क्या रहता हूं उत्तर प्रदेश – त्रुमि पिजती यहिता है एंटर कॉलेज में जो गवर्मेंट टीचर होते हैं न तो वह सरकार के अगोडिक रखे जाते हैं जो असास के विध्याले रहते हैं ठीक है उनके लिए जो एड जैसे कहते एडिट कॉलेज ठीक है तो वहाँ पर अगर TGT के निकलती है तो यह आप TGT के लिए जो है केवल 10th क्लास पढ़ाते हैं केवल 10th क्लास के नहीं मतलब कि आपको जो है 6 से लेकर 10th क्लास तक मिलती है बस ठीक है यह तो हो गया हमारे TGT में मतलब फरंट से इंटर ठीक है इसमें जो है कि इसंवे नहीं आपको दिया नहीं आापको दूंप थंक में तो इसमें मदलब फिसटी में तो इसमें आप जो जो झब इन्तर्कर्म कर दिया गया सामने लिखा हुआ है रहत ब explicit होट ने और एक बात और है इसमें जो M8 और PhD वाले जो एपलाई करते थे MPHL वाले जो थे और B8 वगरा जो थे तो इसमें उनके नमबर जुड़ते थे M8 के आपके दो नमबर हो गए, दो PhD के हो गए, NCC के हो गया एक नमबर है ना और आपका NSS का हो गया है नो तो यह भारंक समाप्त, उसकी कोई जरूवत नहीं है ठीक है तो वो बिल्कुल वो ऐसा ना समझें कि इसमें जो है TGT और पीजुटी इसमें जो है पीजुटी पे इंटरव्यू हैगा तो इसमें आपको हो सकता है कि इसका benefit आपको मिल जाए M8 और PhD का ठीक है पर TGT में जो है trained degree teacher में जो है जूरी बात इसमें जो पेपर आएगा आपका उस इस साल में जो चैंज सिल्सवें तो इए को मिल्च के तरह ही होगा अगर आपमें एक्सां दिया होँगे तो एक सामानने होता हमारे स्कंड हे दो पार्ट होते है ठीक है यह वाला जैसे किसी को हिंदी का टीचर बनना है या इंगलिस का बनना है ठीक है जैसे किसी को मैत का बनना है आपका साइन्स आपका साइन्स इसमें क्या इसमें तो पहला जो सब्जेक्टिट क्या है पहला वाला समान सबका रहेगा न रहेगा जो आपके जो तीस कोश्चन आएंगे यह सबके लिए होंगे बराबर बराबर होंगे ठीक है यह तीश कोस्टन जो होंगे सबके लिए सेम होंगे और जो सब्जेक्टिट वाला जो होगा यह जो अपने अपने विज्ट है के जो है वो 120 कोस्टर आएंगे माने 120 इसमें के वल हिंदी हिंदी की होंगे इसमें इंग्लिस इंग्लिस के ही होंगे मैत वाले में 120 बहुत है subjected सामान्ये वाला जो इस में सेम रहेगा सामान्ये में क्या पड़ रहती है कि इसके अंदर आपकी रिजनिक मैथ आईगी सामने जो सामन हंग्रेजिय होगी इसके इसके अंदर और आपका बाल विकास भी आएगा ना स्कें अंदर मैं आपको समझा दूं इसमें सामने वाले में बाल विकास हो गया रिजनी हो गई मैट हो गई साइंस हो गई आंप करेंट आफेर बी कॉस्चन के पूछ ले आते हैं और सबजेक्ट वाला यह सब्सक्र्ज़ां के साम यह सब सेम हो गई गड्यत के में अब 2020 में निकलेगा ठीक है यह क्या बता रहूं बैसे तो इसका तो उन्नीस सो अठावी और निन्यानिवी से बोर्ट बना हुआ तब से टीजीटी-पीजीटी हो रहा है है ना तो फिलाल जो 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 लेटेस्ट जो इसमें इंटरुवी चल रहे है ना वो इनी की चल रहे इसमें निगेटिव मार्किंग रही घ्लिए और इसमें रहेगा चालिस पिफैसगर रहे मतलब जिसके है जिसके साट नममर हैं वही चालिस परसेंट वाला इसमें चालीस और पैतालिस वाला हिसाब चलेगा मतलब जिसके 60 नंबर होंगे SCOBC के लिए इसके लिए 60 पिकलांग कैटिग्रिया साइड और जिसके जो है इसमें जो है इसमें 60 नंबर और बागी 65 नंबर यह 75 नंबर कहने मतलब यह कि इसमें जो आभी आपने देखा कि 69 बढ़ती चले चालिस पतालिस वाला चालिस पतालिस का और 65 लड़ाई चल लगी है तो ऐसे ही कहना मतलब यह एल्टी ग्रेट में भी जो है वो चलता है रूल्स है ठीक है तो यह है आप देखा होगा यह बहुत हैलफुल वीड इसकी जैसे विग्या पना है अब स्कुर्ण के माध्यम सा आपको इंपर्मिशन दी जाएंगे ठीक है और इसमें किस तरीक से तैयारी कर रहे हैं कौन को अंसरी बाद रहा का उसके पूरी जानकरी आपको मिलेगी इसे चैनल के माध्यम ठीक है प्लीज सब्सक्राइब माई